हेलो फ्रेंज, मेरा नाम है वसीम, कैसे हैं आप सब, फिस से जयाफ रेल में आपका स्वागत है, तो आज हम सियालदा राजदनी एक्सपेस से जन्नी करेंगे, डिपाचर हमारा दुरगापू जंक्शन से होगा और हमारा जन्नी गया जंक्शन में समाप्त होगा, इस पूरे जन्नी के दोरान हमें दो स्टॉप देखने को मिलेंगे, पहला होगा असांसोल जंक्शन, दुसरा है धनबाज जंक्शन, तो बिना किसी देरी के हम अपना जन्नी शुरू करते हैं, तो आज हम लोग को मिला है वैब सेवन, तो पहले वैब सेवन का हम लोग हो चुका है, तो आज हम लोग ये इंजीन को स्टार्ट करते हैं, इंजीन का बहुत अच्छा सा आवाज आ रहा है, वैब सेवन के इंजीन का, ठीके, तो हम लोग को अभी सिगनल दे चुका है, तो चले अब लोग का जन्नी, बन दिपार्चर करते हैं, हान मार के, हम लोग यहां दुर्गापुर जंक्शन में प्लैट्फरम नमबर फोर में थे, ठीक है, तो सामने ही तो लगता है, लेबर क्रोसिंग आ रहा है, तो हान मार के, क्रोस करते हैं इसको, तो हम लोग का अभी तो पूरा ग्रीन सिंगनल दे के रखा है, तो हम लोग का अभी स्पीड लिमिन बिलना है, तो 55 का, चले स्पीड अप करते हैं, तो अभी हम लोग को डबल यलो सिंगनल मिला है, तो इसका अथब कोई ट्रेन का हम लोग अभी क्रोसिंग होने वाला है, तो अभी हम लोग को सिंगनल यलो सिंगनल मिला है, तो स्टॉप करते हैं, ट्रेन को अभी यहां पर, ठीक रेट सिंगनल के सामने, हम लोग ट्रेन को रोग देंगे, ठीक है, हम लोग कहीं यहां से हॉन सुने दे रहा है, देखते हैं कौन सी ट्रेन आ रही है, वैब 7 के साथ, टैंकर्स वाली फ्रेट ट्रेन है यह वाली, जो कि इसमें पेट्रोल लेके जाते हैं, तो वैब 7 के साथ, यह टैंकर्स वाली गुद्स ट्रेन चली गई, तो हम लोग को आगे जाने का सिंगनल मिल चुका है, चले हॉन मार के डिपार्ट करते हैं, क्या हुम चले हैं, तो हम प्रेटन चली ओे येश्य के साथ, अगैंकर्स आगें, तो हम नह ब्रेटन सैंग्म, जो धिए।व्श ष्रेटन अ के साथ, तो हम भांप tätä साथ, तो हम आए लोग्यर को वाली एन फिming को हैं तो यहां से अभी आसांसवल जंक्षन जो हम लोग का पहला स्टॉप है तो यहां से हम लोग का 18 किलोमिटर दूर है ठीक है अब यह देखे अभी हम लोग ड्रोन से देख रहें अपनी ट्रेन को यह हम लोग का एकदम सामने वाला कैमरा एंगल है करना पालेगा है है क्या हम लोग अभी गार ठीक है चनेंटर कार में आ चुके हैरा है अभी हम लोग को डबल यगलो स्ट इनन मल चुका है क्योंकि सामने यासानसवल जंक्षन आने बाला है कि याला हम लोग को याला हम लोग फर्स्ट एसी कोच में आ चुके हैं और यह सेकेंड एसी कोच में लगता है ठीक है अभी हम लोग को स्पीट होसा कम करना पड़ेगा तो हम लोग आसान सोल जंक्शन प्लैट्फॉर्म नंबर कौन सा है भाई यह प्लैट्फॉर्म नंबर थ्री में हम लोग आराइव कर रहे हैं कि शुट को तो सकम कर देते हैं यह तो हम लोग ट्रेन को सही टैम पर रोक नहीं पाएंगे यहां पर देखाए अनॉसमेंन चल लिया तो अभी ट्रेन को रोक देते हैं यहां पर यहां पर आस्यास से रोक दे रहें हां चले हम लोग अभी ट्रेन को रोज चुके हैं पहला स्टॉप में तो अभी हम लोग को वेटिंग दिया यहां पर पैसेंजर बोर्डिंग का चले पैसेंजर बोर्डिंग का टाइम खतम हुआ चले अभी हम लोग हॉन मारके यहां से रिपार्ट करते हैं सिग्नल भी मिल चुका है यहां से चले अभी हम लोग दूसरे आंगल से हम लोग यहां से रिपार्ट करते हैं यहां से ठीक है तो हॉन मारते हैं यहां से यह आला एंगल कैसा लगा आपको हमको कमेंट करके जरूर बताईएगा आसनस जेंशन में ऐसा डी पाछर कैसा लगा आपको हमको जरूर करके जरूर बताईएगा है कि हम लोग इतना पिच चाह चुके हैं यहां पर देखिए एक टो स्ट्राटिक कोचे सब्टे हुआ है आइसी एफ के विजनेटर कर हाँ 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 मानने का सिंबॉल आया हम लोग कर लगता है अभी स्ट्राइक चेंज हो रहा है किया लगे पेंटोग्राफ का कैमरा एंगल है यह देखिए अभी हम लोग को 150 का स्पीड लिमिन मिला है तो स्पीड अप करते हैं वैसा भी हम लोग आज वैफ 7 मिले हैं तो आप जानते ही होंगे कि वैफ 7 का अच्छा होता है तो उपर लगते हैं एक टू ब्री जा रही है तो उसे हॉन मार के क्रॉस करते हैं चलिए अभी 50 का स्पीड लिमिट आ चुका है तो हम लोग अभी इसको स्लो डाउन कर देते हैं 30 को मतलब इसका ब्रेकिंग भी कितना अच्छा है एकदम वैफ 4 के तरह अच्छा सा कम किया मतलब पूरा एकदम कम हो जाए मतलब अच्छा सा ब्रेकिंग कर लेती है वैफ 7 तो हम लोग अभी 33 के स्पीड में चलाएंगे ट्रेन को तो हॉन मारने का सिंबॉल आ रहा है तो हॉन मारते हैं अभी हम लोग को तो वैसे भी ग्रीन सिंग्नल देखे रखा है कि हम लोग की तो वैसे भी प्रीमियम टेन है ना तो हम लोग को सिंग्नल मिलने का बात किया था लेकिन अभी यहां पर रोकने को बोल रहा है कि हम लोग का अभी दूसरा क्रॉसिंग होने वाला लगता है विपर एक टो ब्रीज गई है तो नहीं क्रॉसिंग नहीं होगा धनबाज जंक्शन आ गिया सामने मैंने देखा नहीं है अपर हाँ धनबाज जंक्शन सामने आ चुका है तो धनबाज जंक्शन और आट किलो मिटर्स यहां से है तो उस भी थोरसा आप कर लेते हैं जल्दी पहुशने के लिए हान मानने का सिंबॉल आ चुका है यहां पर और यहां पर देखिए कुछ स्टेटिक कोचेस रखे हुए है गरीबलत एक्सपेस के और आइसी एफ के भी रखे हुए है विज जनेरेटर कर लगते कुछ ज्यादा स्पीड हो गया है तो उसा कम कर चले तो अभी हम लोग दनबाद जन्शन में अराइव कर रहे हैं कर चुक है यहां पर दनबाद जन्शन में तो यह प्लैटफॉर्म नंबर हम लोग को थ्री में दिया गया है तो अब हम लोग अराइब किये दनबाद जन्शन में तो हम लोग यहां पर अभी स्टॉप करते हैं अन्ट्रेन को किसा में सिग्नल दरेट है और यहां पर पैसेंजर बोर्डिन्ग भी होगा कि अच्छेल अब नगे अब यहां वेट कर ना है पैसेंजर बोर्डिंग का को को मतलब वैफ 7 का कितना अच्छा यह आ रहा है मतलब आवाग बहुत अच्छा आ रहा है वैफ 7 का जैसा रियलिस्टिक में आता है न वैसा ठीक है तो हम लोग अभी यहां से डिपार्ट करने का सिगनल दे दिया है तो हॉन बर के डिपार्ट करते हैं करते हैं को बंदी पार्ट करते हैं कुछ ईसी अंग्ल से डिपार्ट करते हैं यह देख्यें कि आपको सा एंगल तो टो स्वाजय बताईएगा और पारonna, बटाईएगा और यहां पर भी धनबाद जंक्शन में आपको कैसा लगा है वो भी हमको कंबेंड करके जरूर बताईएगा तो आप यहां से मेरा जो मेरा ड्यूटी है गाया जंक्शन यहां से 195 किलोमेटर जूर है तो यह थो सब्सक्राइब करने से एकदम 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 इसका आप जान सकते हैं कितना अच्छा हो सकता है यह वीडियो में देख कर भी यह एकदम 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 ए तो हम लोग पहले अभी हम लोग इंटेरियर देखें इसका एक ही इसका केमरा इंगल दिया हुआ है इंटेरियर का आपको इंटेरियर का आपको कैसा लगा सेकेंड एसी कोच का तो हमको कम्बेंट करके जरूर बताएं तो अभी हम लोग कोस से बाहर आ जाते हैं बाहर आ गए तो अभी सामने 50 का तो हम लोग को कम करना पड़ेगा इतना इतना में ठीक है और यहां पर हान मानने का सिम्बॉल था और देखें हम लोग एक टूनल के अंदर होते होगे गुजर रहे हैं सामने एकदम खेते हैं और कुछ जंगल से सामने सामने एकदम माउंटेज बना के रखा हैं मतलब जैसा होता है ना रियलिस्टिक में वैसा बना के रखा हैं अधर सामने तो 150 का समीड आने ही वाला है कुछ ही देल में तो स्पीड अप कर लेते हैं क्ऐस से बहुत सारे फैक्टरी बना सके हुआ है और चोटे-चोटे टाउं से हांपर घर देखें सामने आप थाहँ सा ये ये that कॉन्सेलियों का पैरलेल्ल्ग हो रहा है ट्रक और हम लोग का ट्रेन का हाथ वसा गौर करके देखें और देखें उपर से एक तो ब्रीज गया है आई भी ब्रीज देखें तो हम लोगों ट्रक को अभी ओवर्टेक कर रहे हैं तो अभी सामने 65 का लिमिट आ गी है तो थोड़ा सा स्लोडाउन कर लेते हैं बस इतना ही लेने से ठीक है कर देखें सामने खेये थे कुछ-कुछ ट्रीज लगाए हुए है यहां पर यहां पर देखें एक तो माउंटेन है यहां पर होंटेन है और यहां पर बहुत सारी ट्रीज है लगता एक दम फॉरस्च के तरह यहां पर देखें हान मानने का सिंबोल है और मारते हैं यहां पर देखें और एक टू टैनर्स आ गया है तो उसमें से होते हुँझ गुजर रहे हैं फिर बहार निकलके और एक टू टैनर आ मतलब आज आप आप लोगों को तीन को टेनर्स देखने को मिला आज अगर आपको टेनर्स अच्छा लगते हैं तो हमको कमेंट करके जरूर बताईए का तो 150 का स्पीड में लिमिड मिल गया है तो स्पीड अप करते हैं कि यह देखिए यह अलब क्रॉसिंग आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताईए गा तब इस इस्टी का स्पीड लिमिन मिल गया है तो पस स्लोडाउन कर देते हैं और और यहां से गाया जंच्छन ठीक 85 किलोमिटर्स दूर है देखिए अभी लगता है तो सुबह हो रही है भी आस्ते आस्ते सुबह हो रही है तो यहां पर देखें एक टो फैक्ट्रीज है यहां पर देख चोटे चोटे बिल्दिंग्स है मतलब एक टो सीटी यहां पर है मतलब जैसा रियलिस्टिक में आप लोग जन्री करते हैं वैसा बनाने के एकदम कोशिश किया यहां पर यहां पर देखते हैं एक टो ब्रीज आया है तो हां मतले क्रॉस करते हैं तो देखें यहां पर अभी सुबह हो चुकी है तो संड्राइस हो चुका है यहां पर संड्राइस हो रहा है अभी मतलब आपको यह वाला सीनरी कैसा लगा हमको तो जरूर बताईएगा और संड्राइस आपको कैसा लगा हमको अब हम लोग को 50 का स्पीड ने मिला है तो 53 में रहने से ठीक है 54 ज्यादा स्पीड अप नहीं करेंगे थोड़ा सा तो हम लोग को अभी ब्रीच को क्रॉस कर रहे हैं यह कौन सा रिवर है हमको जरूर कमेंट करके जरूर बताईएगा कि कौन सा रिवर है तो अब हम लोग को 30 का स्पीड लिमिट मिला है तो थोड़ा सा स्लो डाउन और 40 के बीच में रखते हैं कि उसके बाद तो 45 का स्पीड लिमिट आ रहा है तो अब हम लोग का डबल यलो सीगनल मिला है देखते हैं अभी कौन सा ट्रेन हम लोग को क्रॉस करता है यहां पर करते हैं तो जो सामने जो सीगनल ला रहे हैं तो वहां पर जाके हमको ट्रेन को रोग देना है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि तो अभी एक ट्रेन आ रहा है कि अभी ट्रेन आ रहा है आपर देखते हैं कौन सा ट्रेन आ रहा है कोssa लिज़ा के सांवा ओवां और हम आ तो डिवाजी है और यदि यज़ा रही है को सब्सक्राइब उच्बार्ट करें अंपकिन dopo 152 डियू कि सब्सक्राइबत इस पर आ तो एक इस नोगे प्रकाइब तो अभी यहां से 28 km दूर है तो जली-जली एस्टेट करते हैं यहां से मतलब थोरी नहीं कि 100 km का जितना स्पेली बेने उधना में करेंगे तो उससे थोरा से जादा हो दो हेवाँ पर यूज अनलेच से हम लोग को पॉच नहीं इत्रम टाइम टू टाम हम लोग को पॉच्च लाएं यहां पर एक टोड़ ले बक्राशिंग आहरा है तो यहां पर होज रहें के क्रॉस करतें एक बढ़ा है तो यह पर होन मनने कर यह है यह जाए है तो सामने तो गाया जनक्षन आ रहा है कि हम्रोगा भी लगता है ट्रेक्स चेंज होने वाला है यह बसलों सिंग्डेल के वाइट जलती है ने सैंट लोग समझ जाते हैं कि हमलो पर तो स्ट्रप्रों था नहीं है आपको दिखाने के लिए तो हम लग आसते आसते एकदम अराइफ कर रहे हैं गाया जंक्शन तो हम आसते आसते एकदम आसते आसते तो हम लोग अभी प्लैट्फॉम नंबर प्लैट्फॉम नंबर फाइव में हम अभी अराइफ किये हैं रहे जंक्शन में कि यहां पर अभी अनॉस्मेंट चले दूसरे ट्रेंट का तो जादा स्पीड अप नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग तो स्टॉप यहां पर ही है और मेरा यहां पर ड्यूटी यहां तक ही दिया गया था हमको और अगर हम लोग यहां पर स्टॉप कर देंगे उसके बाद हम तो दूसरे लोको पाइलिट यहां से सिधा डिली तक लिके जाएंगे यह ट्रेंगे तो हम लोग अभी यहां यहां तक ही समाप्त होता है तो कैसा लगा आपको अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कीजेगा और ज्यादत लाइक कीजेगा और आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाएएगा तो ऐसा ही ट्रेंड की जैनलिस आपको मिलते रहेंगे तो तापते के ले सायुनरा और बाई